Hello everyone, welcome back to Infinite Learning. और आज हम बात करने वाले हैं Orion constellation के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा मार्स, जुपिटर, सैटर्न और वीनस वाला वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अभी जाके ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, Orion constellation आकाश में बहुत ही आसानी से दिख जाने वाला बहुत फेमस और प्रोमिनेंट Constellation है, जिस पर एक ग्रीक माइथोलॉजी की कहानी काफ़ी प्रसिद्ध है, जिसके वजह से इसे hunter के नाम से भी जाना जाता है। और बात करें इसके साइज़ की, तो हमारे आकाश में छब्बीसवें स्थान पर सबसे बड़ा Constellation है, जिसका एरिया पाँच सौ चौरानवे स्क्वायर डिग्रीज है। और अगर आपको ये नहीं पता कि Constellation क्या है, तो आपके लिए मैं बता दूं कि Constellation उन स्टार्स के ग्रुप को कहते हैं जो कि एक रिकॉग्नाइजेबल शेप्स फॉर्म करते हैं। और ये सभी कॉन्स्टेलेशंस एंशिएंट पीपल द्वारा बनाए गए थे, जिसका मुख्य उपयोग स्टार्स को आइडेंटिफाई और रिकॉग्नाइज करने में होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप अभी आसमान में देखें, रात के आसमान में, तो आपको कई सारे सितारे दिखेंगे जिसको आप आसानी से नहीं पहचान सकते हैं। पर अगर आप उन्हें कॉन्स्टेलेशंस के माध्यम से रिकॉग्नाइज़ करें तो आपको सभी स्टार्स आसानी से रिकॉग्नाइज़ हो जाएंगे। और इन्हीं में से एक Orion constellation भी है जो कि आठ ब्राइट स्टार से मिलकर बना हुआ है, जिसके बारे में आपने कभी ना कभी तो ज़रूर सुना होगा। तो चलिए अब बात करते हैं Orion constellation के स्टार की, जिसके वजह से यह Constellation काफ़ी फेमस और प्रोमिनेंट है। Orion constellation mainly seven और एट स्टार से बना हुआ है, जिसमें मोस्टली प्रोमिनेंट स्टार्स रिजिल और बेटलज्यूज है। और रिजिल एक ब्लू जाइंट स्टार है जो कि ORION constellation का सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है और हमारे नाइट स्काई में दिखने वाला सेवेंथ नंबर पे सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है। और Betelgeuse red super giant star है जो कि Orion constellation का सेकंड प्लेस में सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है और हमारे नाइट स्काई से दिखने वाला टेंथ प्लेस पे सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है। और साथ ही बेलाट्रिक्स थर्ड नंबर पे Orion constellation का सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है। और ये जो आप Orion constellation में थ्री स्टार्स देख रहे हैं, इन्हें Orion constellation के बेल्ट कहा जाता है और ये hunter के बेल्ट को रिप्रेजेंट करता है। और इन्हीं बेल्ट्स की मदद से हम हमारे स्काई में दिखने वाला सबसे ब्राइटेस्ट स्टार यानी Sirius को देख सकते हैं। और अगर आप इस पर एक स्पेशल वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इस वीडियो को पचास लाइक्स तक पहुंचाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दें।
तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि हम कॉन्स्टिलेशंस के हेल्प से कई सारे स्टार्स ईजिली रिकॉग्नाइज और आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इन्हीं कॉन्स्टिलेशंस में से एक Orion constellation भी है। और यदि हम इसे आसमान में यानी रात के आसमान में आइडेंटिफाई कर ले तो ना सिर्फ हम Orion constellation देख पाएंगे, साथ ही Orion constellation में जितने भी स्टार हैं और इनके मदद से जो भी हम स्टार्स देख पाते हैं वो सब आसानी से हम देख सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि Orion constellation रात के आसमान में किस दिशा पर दिखता है। पर ध्यान रहे, ये Constellation हम हर रोज़ नहीं देख सकते हैं। ये Constellation सिर्फ हम सर्दियों के सीज़न में ही देख सकते हैं, यानी नवंबर से फरवरी के महीने में ये आपको आसानी से विजिबल होगा। अगर आप नॉर्दर्न हेमिस्फेयर वाली कंट्रीज़ में रहते हैं जैसे कि इंडिया, तो आपको ये Constellation साउथ वेस्टर्न स्काई में ईजिली विजिबल होगा। और अगर आप साउदर्न हेमिस्फेयर वाली कंट्रीज़ में रहते हैं तो आपको ये Constellation नॉर्थ वेस्टर्न स्काई में ईजिली विजिबल होगा। पर अगर अभी आप ये Constellation नहीं ढूंढ पा रहे हैं तो आप स्टार वॉक टू ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसके मदद से आपको ये Constellation आसानी से मिल जाएगा और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर हम Orion constellation से हमारी दूरी की बात करें तो वो है लगभग two hundred forty three to one thousand six hundred light years. तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दूरी कितनी बड़ी है, लेकिन फिर भी Orion constellation के मैसिव और ब्राइट स्टार्स होने के कारण यह हमें बहुत ही आसानी से दिख जाता है। तो अगर दोस्तों आप जिस जगह पर रहते हैं वहाँ का आसमान एकदम शुद्ध और क्लाउड फ्री है तो आप ये Constellation ज़रूर देखें। मुझे उम्मीद है ये Constellation आपको बहुत ही आसानी से दिख जाएगा। और हमने इससे पहले आसमान में आसानी से दिखने वाले प्लैनेट्स के बारे में भी वीडियो बनाया था और हम आगे भी कई स्टार्स और Constellation से रिलेटेड वीडियो अपलोड करने वाले हैं, तो उन्हें देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और चैनल के बारे में अधिक जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन को भी देख सकते हैं।